हम कोई भी व्यवहार करते हैं वो पैटर्न्स के कारण करते हैं, क्योंकि हमारे माइंड में पैटर्न्स डेवलप हो जाते हैं, न्यूरल पाथवे बन जाते हैं। जो बचपन से हमने सीखा, जो किताबों से हमने सीखा, जो सोशल मीडिया मीडिया से हमने सीखा या अन्य किसी भी सोर्स से सीखा, उससे माइंड के अंदर न्यूरल पाथवे और पैटर्न्स बन जाते हैं। हम उन्हीं पैटर्न्स के कारण व्यवहार करते हैं। खास करके मैं बीमारी की बात कर रहा हूं, जिनको मानसिक बीमारी है, चाहे OCD की बीमारी हो, चाहे Depression की बीमारी हो या अन्य कोई भी मानसिक बीमारी हो, वो जो व्यवहार हो रहा है मानसिक बीमारी वाला, ऊपर नीचे वो चलते रहते हैं, तो वो पैटर्न्स के कारण हो रहा है। न्यूरल पाथवे डेवलप हो गए हैं माइंड में, उसके कारण हो रहा है। तो न्यूरल पाथवे वाली बात तो आप समझ गए होंगे, लेकिन आप सोच रहे होंगे जोधपुरिया जी इन न्यूरल पाथवे को बदले कैसे हैं? CBT therapy, cognitive behaviour therapy, जिसके बारे में आप जानते ही हैं, वो कहती है कि आप अपने बिलीफ बदल लो, आपने जो दृष्टिकोण बना लिया है जीवन के प्रति, चीज़ों के प्रति, उसे बदल लो, सब कुछ बदल जाएगा। लेकिन क्या आप ये बात जानते हो कि गीता के अंदर पावरफुल श्लोक है, सीक्रेट है इन पैटर्न्स को डिलीट करने के और बिलीफ्स को बदलने के। अगर आप गीता थेरेपी ले लेते हैं, गीता पढ़ते हैं और उसका साइको एनालिसिस करते हैं, तो पैटर्न नए डेवलप होने लग जाते हैं, रियलिटी में जीने लग जाते हैं। इस विश्व को, इस धरती को, लोगों को, सभी रिश्तों को, खुद को, प्रोफेशन को देखने का नज़रिया ही बदल जाता है। इतना दम है भागवत गीता के अंदर। अगर आप बीमारी से मुक्ति चाहते हैं, पैटर्न बदलना चाहते हैं, न्यूरल पाथवे बदलना चाहते हैं, तो आपको भागवत गीता की ट्रेनिंग लेनी ही चाहिए। अगर ये पाथवे वाली बात और पैटर्न वाली बात खाने में बैठ गई तो बल्ले बल्ले, नहीं बैठी तो थल्ले थल्ले, फिर भी थल्ले थल्ले की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब आप ऑनलाइन ऑफलाइन साइको गुरु टीम से बात करके न्यूरल पाथवे को हमेशा के लिए भागवत गीता के द्वारा डिलीट कर सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन ऑफलाइन बात करते हैं तो आपके पैटर्न्स बदलना हमारी जिम्मेवारी है। आज की इस वीडियो को आपने देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।